दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। अभी इलेक्शन सीज़न चल रहा है, पॉलिटिक्स से रिलेटेड काफ़ी ज़्यादा आजकल चीज़ें चल रही होती हैं। एक बहुत इंपॉर्टेंट मुद्दा जो चल रहा है, जहां पर हम कुछ कहें कि लीगल प्रोविजंस हमें जानना ज़रूरी है कि किस तरह के लीगल प्रोविजंस वहां पर एप्लीकेबल हैं, तो वो है मुद्दा Government from Jail. Jail में रहकर क्या कोई गवर्नमेंट चलाई जा सकती है? और ये इस टाइम क्यों एक हॉट टॉपिक है, क्योंकि Arvind Kejriwal जो दिल्ली के सीएम हैं, अभी भी सीएम हैं, जब अरेस्ट हुए वो कुछ दिन पहले, तब से अभी तक वो दिल्ली की गवर्नमेंट जो है एक तरह से जेल से ही अभी तक कोऑर्डिनेट कर रहे हैं, चला रहे हैं। तो क्या फर्दर भी, अभी तो उनका जो कस्टडी है ईडी की वो चल रही है, क्या अगर ये कस्टडी बढ़ती है, जुडिशल कस्टडी में उनको भेजा जाता है, तो क्या उनके लिए पॉसिबल है कि वो गवर्नमेंट जो है वो जेल से चला सकें? इसके रिगार्डिंग क्या-क्या प्रोविजंस हैं, क्या कोई लीगल बार है या नहीं है, इसके बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। Delhi High Court में इस तरह की जो पिटिशंस हैं फाइल हो रही हैं कि Arvind Kejriwal को सीएम की पोस्ट से हटाया जाए, तो Delhi High Court का इसके बारे में क्या कहना है, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे, एक एक करके डिस्कस करते हैं। तो अभी दो पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशंस जो है दिल्ली में फाइल हुई Delhi High Court में। पहली हुई सुरजीत सिंह यादव की तरफ से, दूसरी हुई विष्णु गुप्ता की। कॉमन जो रिलीफ इन्होंने मांगा वो है कि Arvind Kejriwal जो चीफ मिनिस्टर हैं दिल्ली के, उनको पोस्ट से, चीफ मिनिस्टर की पोस्ट से हटाया जाए। चीफ मिनिस्टर जो है हमारे Arvind Kejriwal जी, उनको enforcementdirectorate ने लिकर पॉलिसी केस में अभी कुछ दिन पहले अरेस्ट किया था। तो जो पहली PIL है public interest litigation Surjit Singh Yadav की, वो डिवीजन बेंच जो Delhi High Court की थी उन्होंने डिसमिस कर दी। उन्होंने क्या ऑब्जर्वेशन दी, उन्होंने बोला कि जो वहाँ पिटिशनर थे सुरजीत सिंह यादव, वो वहाँ पर कोई भी ऐसा लीगल प्रोविज़न शो नहीं कर पाए बेंच को जहाँ पर ये बताया गया हो कि अरेस्टेड सीएम जो है वो जेल से नहीं चला सकता गवर्नमेंट। कोई भी ऐसा प्रोविज़न वो कोर्ट को शो नहीं कर पाए, कहीं पर ऐसा बार नहीं दिखा पाए कि लीगल प्रोविज़न में कहीं दिया हुआ है कि अगर सीएम को अरेस्ट कर लिया जाए तो वो सीएम नहीं रह सकता, ऐसा कोई भी प्रोविज़न वो नहीं दिखा पाए। कोर्ट ने ऑब्जर्व किया कि यहाँ पर जुडिशियल इंटरफेरेंस का कोई स्कोप नहीं है। जो हमारे, अ, स्टेट के दूसरे ऑर्गन्स हैं, एग्जीक्यूटिव है, ठीक है, सेंट्रल गवर्नमेंट है, वो इस इशू को एग्जामिन कर सकते हैं इन अकॉर्डेंस विद लॉ, और उन्हीं के ऊपर छोड़ दिया। उन्होंने बोला कि जुडिशरी इसमें इंटरवीन इस स्टेज पर अभी नहीं करेगी। दूसरी PIL जो है, पहली डिसमिस हुई, उसके बाद एक PIL और डाली गई है विष्णु गुप्ता जी के द्वारा। इन्होंने क्या बोला कि Arvind Kejriwal को अरेस्ट किया है ईडी ने, ठीक है जी, ऑफेंस जो है वो prevention of money laundering act है जो पीएमएलए, उसमें ऑफेंस में उनको अरेस्ट किया गया है। तो अब जो है, जो जनता ने या फिर हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने Arvind Kejriwal में एक भरोसा दिखाया था वो अब वहाँ पर उनका कह रहे हैं कि ब्रीच हो गया है। तो कॉन्स्टिट्यूशनल ट्रस्ट जो है उसके बीच उनके उनमें शो किया था वो अब एक तरह से ख़त्म हो चुका है, तो उनको हटा देना चाहिए। उनकी पहली आर्गूमेंट जो है Delhi High Court में विष्णु गुप्ता की ये रही। उन्होंने अपनी पिटिशन में लिखा, the parliamentary democracy is the basis feature of the Indian constitution and chief minister being the head of the state government he is repository of constitutional responsibilities and trust. तो सीएम जो है, सीएम चेहरा जो है, सीएम है, वो सबसे ज़्यादा एक तरह से रेप्यूटेड वहाँ पर पोस्ट होती है, कॉन्स्टिट्यूशनल उनके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं, और अगर चीफ मिनिस्टर कोई इस तरह का ब्रीच करता है जहाँ पर इतना सीरियस ऑफेंस उनके अगेंस्ट बताया गया है, तो वो ट्रस्ट जो है जनता का, कॉन्स्टिट्यूशन का उनके प्रति जो था वो टूट चुका है। इस इवेंचुअलिटी में उन्होंने बोला कि जो आर्टिकल 164 है हमारा constitutionofindia का, वहाँ पर वो ब्रीच माना जाएगा कॉन्स्टिट्यूशनल ट्रस्ट का, क्योंकि उनके अगेंस्ट जो एलिगेशंस हैं करप्शन के और उसके बाद उनको अरेस्ट भी कर लिया गया, तो वो भरोसा जो है वो ख़त्म हो चुका है। तो आर्टिकल 164 में जो रिक्वायरमेंट है वो कहते हैं वो ख़त्म हो चुकी है, तो इसलिए उनको डिसमिस कर देना चाहिए from the post of chief minister. उन्होंने और फर्दर क्या कंटेंशन रेज की कि आर्टिकल 154, 162, 163 कॉन्स्टिट्यूशन का है, उन्होंने बोला कि अब वो प्रॉपरली एक्सरसाइज नहीं हो रहा है, क्योंकि गवर्नर जो है, अगर हम बात करें तो वहाँ पर ये बताया जाता है अगर कोई प्रॉपर स्टेट है जैसे पंजाब है, हरियाणा है, तो वहाँ पर ये होता है कि कैबिनेट मीटिंग्स भी होनी है, गवर्नर को एड एंड एडवाइस भी प्रोवाइड करनी है, तो वो कौन करेगा। अब 21 मार्च से वो कस्टडी में है, जिस दिन उनका अरेस्ट हुआ, तो तब से अब तक ये आर्टिकल्स का जो प्रोविजंस हैं उनको फुलफिल नहीं किया जा रहा है। उन्होंने क्या बोला अपनी पिटिशन में, the governor in accordance with constitution is the basis structure of the constitutionofindia and the parliamentary democracy, and if it this situation has arisen where constitution is not working, in that eventuality writ of mandamus may be issued to the respondents for taking action to implement the constitutional scheme for working of the constitution of India. तो वहाँ पे जो रिस्पोंडेंट्स थे, जैसे यूनियन गवर्नमेंट भी थी, तो उनको बताया, कहा, कहो, उन्होंने कहा कोर्ट में कि उनको कहो कि अपनी कॉन्स्टिट्यूशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी करें, क्योंकि दिल्ली गवर्नमेंट जो है अपनी कॉन्स्टिट्यूशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी को पूरा नहीं कर पा रही है। तो ये इस तरह की दलील जो थी वहाँ पर अभी रखी गई है। ये वाली जो PIL है अभी Delhi High Court में इस पर सुनवाई होनी है। पहले की अगर हम बात करें थोड़ा सा अभी पहले जनवरी में आपको याद होगा केजरीवाल जैसे सिटिंग सीएम रहे, उनको अरेस्ट किया गया। ऐसे ही जब वो, आ, झारखंड के, आ, चीफ मिनिस्टर थे हेमंत सोरेन जी, उनको भी इसी तरह से अरेस्ट किया गया था, बट उन्होंने तो अपनी सीएम की पोस्ट जो थी पहले ही छोड़ दी थी अपने अरेस्ट से पहले। तो इसी तरह का भी फेट जो है 2 महीने पहले भी हो चुका है। अब Legal Provisions की हम बात करें, रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट है, अ, 1951 का, उसमें सिर्फ बार क्या किया हुआ है कि कोई अगर लेजिस्लेटर है ऐसा जो हमारे कानून बनाने वाले लोग हैं उनमें अगर कोई किसी की कोई कन्विक्शन हो जाती है कुछ सर्टेन ऑफेंसेस में, तो वो छः साल के लिए उनको मतलब वो अपने ऑफिस में नहीं रह सकते, मीन्स वो जो है लेजिस्लेटर नहीं रह सकते। दिल्ली की पर्टिकुलर बात करें तो आर्टिकल 239 ए बी जो है कॉन्स्टिट्यूशन का, वो अलाउ करता है लेफ्टिनेंट गवर्नर जो है वहाँ पर, एलजी जिसे हम कहते हैं, वो रिकमेंड कर सकता है कि प्रेसिडेंट रूल जो है NCT national capital territory of Delhi में लगाया जाए। क्यों? क्योंकि ब्रेकडाउन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन मशीनरी, कुछ और फैक्टर्स भी हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन मशीनरी का अब वहाँ पर टूट चुकी है, क्योंकि सीएम ही नहीं है, कैसे वहाँ पर काम होगा, कैसे उनको एड एंड एडवाइस जो उनका कैबिनेट है या कुछ जो भी चीज़ें करनी है वो कैसे हो पाएंगी जेल से। तो उन्होंने थोड़ा सा हिंट भी दिया था जो दिल्ली के एलजी हैं, उन्होंने बोला कि कुछ कंप्लेंट्स वगैरह आई हैं उनके पास, कुछ जो भी उनके पास एप्लीकेशंस वगैरह होंगी, तो उन्होंने बोला कि they are in, मतलब सोच रहे हैं, सोच विचार में है कि अगर केजरीवाल इंसिस्ट करते हैं कि हाँ मुझे तो जेल से ही करनी है, तो इसको कैसे अब आगे फर्दर हम सोच सकते हैं इसके बारे में। लीगल बैरियर की बात करें तो कॉन्स्टिट्यूशन में, लॉ में as such there is no legal barrier on running the government from custody, but जो एक लोगों को मिलना जुलना है, लोगों के जो डिसीजंस लेने हैं, अपने कैबिनेट से मीटिंग करनी है, बाकी मिनिस्टर से मीटिंग करनी है, जो अपने ब्यूरोक्रेट्स हैं उनसे मीटिंग करनी है, वो चीज़ें जो है प्रैक्टिकली बहुत मुश्किल है कि वो जेल में रहते हुए ऐसी चीज़ें कर सके, because jail में कुछ कंडीशंस हैं, कुछ रिस्ट्रिक्शंस हैं, तो वो सब चीज़ें भी वहाँ पर देखनी होंगी। जैसे हम बात करें कि सीएम जो है is suppose to meet his ministers, minister से भी मिलना है, उसको साइन भी करनी है, वो कैसे कर पाएगा। अब जेल रूल्स की अगर बात करें तो दो विजिट्स दी हुई हैं कि एक हफ्ते में दो बार ही वो मिल सकते हैं, तो वो कैसे इस चीज़ को कर सकेगा सीएम, वो देखने वाली बात है। ये एक तरह से बार आ जाती है, बट हटना है उसको और वो रन नहीं कर सकता, ऐसा कोई बार नहीं है। एक कानून ये है कि अगर सीएम कन्विक्ट हो जाता है, there is no disqualification as an MLA and it can even be suspended pending appeal. If any MP MLA is in custody, they even have a right to vote. They can even come to the assembly from custody. There is a presumption of innocence. कि कन्विक्शन के बाद तो चलो ठीक है, जब तक वो कन्विक्शन नहीं होती तब तक कोई डिस्क्वालिफिकेशन नहीं है, बट अभी के लिए ये कहते हैं कि अभी तक तो एक प्रिजम्पशन है कि वो इनोसेंट है, क्योंकि किसी भी कोर्ट ने उन्हें अभी गिल्टी प्रूव नहीं किया है। The issue that arises is that since the person is in custody, the court will have the power to permit such activities. अब कोर्ट की मर्जी है कि इस तरह की एक्टिविटीज़, जैसे अगर वो बोले कि मुझे फ़ाइल साइन करनी है, मुझे अपने कैबिनेट के साथ मीटिंग करनी है, मुझे अपने मिनिस्टर्स के साथ कोई भी डिस्कशन करना है, कोई इशू डिस्कस करना है, तो कोर्ट को देखना है कि उनको परमिट करेंगे या नहीं, क्योंकि फ़ाइल वगैरह साइन करने के लिए, मिनिस्टर से मीट करने के लिए, मीटिंग करने के लिए उनको कोर्ट की परमिशन चाहिए। अब प्रैक्टिकल इश्यूज भी आ रहे हैं, कुछ मॉरलिटी भी आ रही है। प्रैक्टिकलिटी क्या कहती है कि सीएम के लिए बहुत मुश्किल है इस तरह से काम करने वाला। It is not advisable at all कि सीएम जो है अपनी कैबिनेट की मिनिस्ट्री जे, सभी मिनिस्टर्स को वहाँ पर जुलाई जेल में बुलाए, वहाँ पर मीटिंग करे, वहाँ पर इश्यूज डिस्कस करे, प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। पब्लिक मॉरलिटी की भी बात करें तो ये एडवाइजेबल है कि इस तरह की कस्टडी से इस तरह के एलिगेशन जब है तो वो अपनी अगर इमेज को क्लीन रखना चाहते हैं, अच्छा रखना चाहते हैं, तो उनको इस तरह का डिसीज़न नहीं लेना चाहिए। पहले की अगर बात करें जहाँ पर कोर्ट ने इंटरवीन किया था, इस तरह के कुछ एग्जाम्पल जैसे सुब्रता रॉय के केस में जब वहाँ पर बात हुई थी कि वो तिहाड़ जेल में, तो उन्होंने supremecourt से ऑर्डर लिया था कि वो कॉन्फ्रेंस फैसिलिटी वहाँ पर तिहाड़ जेल में कर सकते हैं अपने जो भी उनकी बिजनेस नेगोशिएशन थी। वेस्ट बंगाल में पिछले साल की बात है, नारदा स्कैम जो हुआ था वहाँ पर भी कुछ तृणमूल कांग्रेस के मिनिस्टर्स को अरेस्ट किया गया था, वहाँ पे हाउस अरेस्ट भी था, तो वहाँ पर हाई कोर्ट ने ऑर्डर किया था, उनको अलाउ किया था कि वो एज अ मिनिस्टर वहाँ पर फंक्शन कर सकते हैं। फाइल्स जो थी वो वहाँ पर उनके घर आएंगी हाउस अरेस्ट के दौरान, उनको एग्जामिन करेंगे वो और साइन वगैरह जो भी है करने हैं। तो प्रैक्टिकल पॉइंट जो है ये है कि वो डिफ़िकल्ट है उनको जेल से गवर्नमेंट रन करना, बट पॉसिबल है, कोई बार नहीं है। अब कोर्ट को यहाँ इंटरवीन करने के लिए आना चाहिए। कोर्ट जो है इस तरह की सिचुएशन जो है अगर चाहे तो वो क्रिएट कर सकती है कि वो सीएम रहे और अपना गवर्नमेंट जो है वो रन करे। वो उस तरह के अरेंजमेंट जो है उनको डिटेंशन के दौरान वो प्रोवाइड कर किया जाए और वो अपना फंक्शन अपना एज सीएम कर सके, तो कोर्ट्स को वो चीज़ देखनी है। अब दिल्ली की अगर बात करें, if the president thinks that there is a need to take over the administration, अगर प्रेसिडेंट को लगता है because it is not being done as per two thirty nine double A, then they can take over the administration. तो प्रेसिडेंट अगर चाहे तो वो जो है जो भी वहाँ का एडमिनिस्ट्रेशन की पावर है वो अपना अडॉप्ट कर सकता है वहाँ पर as per article two thirty nine double A जो है। बट वो फिर अगेन एक चैलेंज हो सकता है, जो भी एक्शन होगा इस तरह का प्रेसिडेंट का वो कोर्ट में चैलेंज हो सकता है। ये टाइम बताएगा कि अब क्या होता है। ये वेट एंड वॉच अभी एक अप्रैल की अगर हम बात करें, अभी तक क्या है कि एक अप्रैल को वहाँ पर उनको दोबारा पेश करना है कोर्ट में, उसके बाद उनका रिमांड और बढ़ता है नहीं बढ़ता है, जुडिशल कस्टडी में जाते हैं, बेल मिलती है नहीं मिलती है, जो भी है ये फ्यूचर है। तब तक के लिए अभी जो हमने डिस्कस किया Legal Provisions, इसके रिगार्डिंग अगर आपको कुछ डिस्कस करना है आप कमेंट में कर सकते हैं, कोई भी आपकी क्वेरी आप रेज कर सकते हैं। आ, ये सब चीज़ें अभी मैंने जो पढ़ी हैं ये आपके साथ मैंने शेयर की हैं। Thank you very much and all the best.